Good morning dear student, स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल BANSAL ACADEMY के ऊपर। स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS डिस्कस करेंगे जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। स्टूडेंट्स, उससे पहले मैं आपको थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन दे दूं। स्टूडेंट्स, आपका P triple S B clerk की नोटिफिकेशन आउट हो रखी है। जो बच्चे हमसे जुड़े हुए हैं, ठीक है, जो रेगुलरली हमारे चैनल को फॉलो कर रहे हैं, तो इस पेपर को ज़रूर अप्लाई करें। स्टूडेंट्स, ज़्यादा जानकारी के लिए आप दिए हुए नंबर्स पे कांटेक्ट करके पूछ सकते हैं। और स्टूडेंट्स, हम आपको ऑनलाइन ऑफलाइन हर तरीके से सपोर्ट करेंगे। स्टूडेंट्स, ये वैकेंसीज, ये भर्ती बार बार नहीं आती, ठीक है। P triple S B clerk में आप ये समझिए, पंजाब के इंक्लूडिंग चंडीगढ़ के डिफरेंट डिफरेंट गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में क्लर्क की पोस्ट के नोटिफिकेशन जो निकली है, ये दोबारा अगले पाँच साल बाद आएगी। तो जो बच्चे एलिजिबल हैं ज़रूर फॉर्म को भरें। इसके अलावा I B P S clerk, I B P S P O, S B I P O के नोटिफिकेशन आउट हो रखे स्टूडेंट्स ज़रूर अप्लाई करें, ठीक है। और इनके ऑफलाइन ऑनलाइन बैचेस हमारे चल रहे हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप दिए हुए नंबर पे कांटेक्ट करके पूछ सकते हैं, फ़ोन करके पता करें। तो स्टूडेंट्स, जैसा कि मैं आपको कहता हूँ कि जो आप CURRENT AFFAIRS कर रहे हो एक लिमिटेड टाइम में, एक अपना लिमिटेड टाइम दे के करें, ठीक है। आप हमसे जुड़े हुए हैं तो आप डेली बेसिस पे दस से पंद्रह मिनट ज़रूर दें CURRENT AFFAIRS को, ठीक है जी। और मैं आपको एक बात की श्योरिटी देता हूँ कि जो आपका P triple S B clerk में जो जी के आएगी, हंड्रेड परसेंट हमारे कराए क्वेश्चंस एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। जितने भी आपके प्रीवियस पेपर हुए हैं पंजाब के, पंजाब पुलिस के, जो उनमें जीके के क्वेश्चन पूछे गए हैं वो हमारे कराए गए क्वेश्चंस में से ही आए हैं स्टूडेंट्स, ठीक है। तो आप ज़रूर एक बार नंबर्स पे कांटेक्ट करके ज़रूर पूछें, ठीक है जी। तो चलिए शुरू करते हैं स्टूडेंट्स। वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक करना, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली फ्रेंड्स, अपने मेंबर्स तक, अपने भाई बहनों तक ज़रूर वीडियो को शेयर करना, ठीक है। जो भी बच्चे तैयारी में लगे हुए हैं उन तक ज़रूर वीडियो को पहुंचाएं। तो fifty first Dada Saheb Phalke award, very very important students. ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा, हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा, ठीक है जी। दादा साहेब फाल्के अवार्ड सबसे इम्पॉर्टेंट है कि आप पढ़ते हैं, आपको ये पता होना चाहिए कि क्वेश्चन एग्जाम में किस तरीके से पूछा जा सकता है, एग्जामिनर के माइंड में क्वेश्चन किस तरीके से बन के आ सकता है। तो स्टूडेंट्स, आपको पता होना चाहिए कि दादा साहेब फाल्के अवार्ड किस फील्ड के लिए दिया जाता है, ये क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है। दादा साहेब फाल्के अवार्ड रिसेंटली किसको मिला, तो स्टूडेंट्स यहाँ पे जो आ रहा है रजनीकांत, ठीक है जी। रजनीकांत जी का नाम आपको सबको पता है, फेमस एक्टर।
साउथ इंडिया के स्टार, सुपरस्टार रजनीकांत को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से दादा साहेब फाल्के अवार्ड से सम्मानित किया गया। It's fifty first Dada Saheb Phalke award. अब आपसे क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि रिसेंटली रजनीकांत को कौन कितना जो है दादा साहेब फाल्के अवार्ड मिला है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं पिक्चर में, it's sixty seventh, it's sixty seventh national Filmfare award ceremony जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जिसमें कि फिल्म जगत के बड़े बड़े स्टार्स, सुपरस्टार्स को जो है यहाँ पर सम्मानित करती है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इस, इस पिक्चर में स्टूडेंट्स हमारे जो देश के उपराष्ट्रपति हैं एम वेंकैया नायडू जी, वो रजनीकांत जी को superstar of South India, superstar of Bollywood, उनको जो है दादा साहेब फाल्के अवार्ड दे रहे हैं, ठीक है जी। तो स्टूडेंट्स I hope आपको समझ में आ गया होगा। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सिनेमा के लिए, ठीक है, फिल्म जगत के लिए कौन सा अवार्ड गवर्नमेंट के द्वारा दिया जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन आपसे घुमा के क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है। चलिए आगे चलते हैं स्टूडेंट्स। नेक्स्ट न्यूज़ है China passes new land boundary law. बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आपको पता है कि भारत के साथ चीन की जो बाउंड्री है, ठीक है, इंडिया, नेपाल, भूटान, जो हमारे नेबर कंट्रीज़ हैं उनके साथ भी और इंडिया के साथ भी चाइना की बाउंड्री लग रही है। यहाँ पर चाइना ने एक नया लैंड बाउंड्री लॉ पास किया है। अब स्टूडेंट्स ये इंडिया के लिए, भारत के लिए एक चिंता का विषय है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर चाइना कुछ भी करता है तो वो डेफिनेटली वो अपने नेबर कंट्रीज़ को कंट्रोल में लाने के लिए करता है, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। तो चाइना ने यहाँ पर जो लैंड बॉर्डर लॉ पास किया है, लैंड बॉर्डर लॉ पास करने का कारण क्या है, बेसिकली तेईस अक्टूबर 2021 को ये लैंड बॉर्डर लॉ पास किया है। इसमें जो है Chinese government, Republic of China, China की सरकार चाहती है कि हमारे देश के जो क्षेत्रीय इलाके, जो दूसरी कंट्रीज़ के, जो नेबर कंट्रीज़ के जो बॉर्डर एरियाज़ हैं, वहाँ पर हमारा टोटल कंट्रोल रहे, वहाँ पे भी हम अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करें, किसी भी प्रकार के कोई वॉयलेंट, कोई हिंसक ऐसी गतिविधियाँ ना हो, उनको कंट्रोल किया जा सके। एक तरीके से आप कह सकते हैं कि गवर्नमेंट का कंट्रोल जो है बॉर्डर के ऊपर ज़्यादा जा रहा है, बॉर्डर रीजन्स के ऊपर, ठीक है जी। तो यहाँ पर एंटायरली आप कह सकते हो कि जो चाइनीज़ टेरिटरीज़ हैं वहाँ पर पीपल्स लिबरेशन आर्मी, जो चाइना की आर्मी है उसको पीपल लिबरेशन आर्मी कहा जाता है, ठीक है जी। तो पीपल्स लिबरेशन आर्मी को तैनात किया गया है, ठीक है। तो चाइना के लगभग जो बाउंड्री है वो चौदह कंट्रीज़ से लगती है, आपको ये भी पता होना चाहिए। और लगभग जो उसका बाउंड्री बॉर्डर एरिया है वो बाईस हज़ार किलोमीटर के आसपास फैला हुआ है, ठीक है जी। तो आई होप स्टूडेंट्स आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। आगे चलते हैं next. Next news is very very important students, very very important. जो मैं आपको बताता हूँ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, तो वो आप मान के चलिए कि एग्जाम में आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि आपके जितने भी प्रीवियस पेपर हुए हैं उनमें लेटेस्ट अपॉइंटमेंट्स, गवर्नमेंट की स्कीम्स, लेटेस्ट कोई अवार्ड फंक्शन, इनसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर जो न्यूज़ है वो है प्राइम मिनिस्टर मोदी लॉन्च प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना, आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना। अब गवर्नमेंट जो है लोगों की हेल्थ के ऊपर फोकस कर रही है। कोविड के कारण जो भी हमारे देश में जो प्रॉब्लम्स आई, गवर्नमेंट ने उसको टैकल किया, लोगों को वैक्सीनेशंस लगाई, ठीक है, एक हर्ड इम्यूनिटी बनाई ताकि इस चेन को ब्रेक किया जाए। तो यहाँ पर स्टूडेंट्स प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा आत्मनिर्भर स्वास्थ्य भारत योजना लॉन्च की गई है, ठीक है। इसके बारे में समझते हैं तो ये क्या है। It's a critical gap in public health infrastructure. जैसा कि मैं आपको कह रहा हूँ कि अभी तक जो पिछले साठ सत्तर सालों से हमारे देश में रिमोट एरियाज़ में ही नहीं बल्कि स्टूडेंट्स आप देखते हो सिटीज़ में भी, शहरों में भी, ठीक है, अर्बन एरियाज़ में भी लोगों को प्रॉब्लम आती है रिगार्डिंग देयर हेल्थ इश्यूज़। तो उन चीज़ों को टैकल करने के लिए with in rural and urban दोनों जगह पे गवर्नमेंट यहाँ पर इनिशिएटिव लेके आई है। तो जब तक हम आत्मनिर्भर भारत की बात कर रहे हैं, आत्मनिर्भर तभी बनेगा जब हमारे देश के लोग स्वस्थ होंगे। तो स्वस्थ भारत योजना, आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना कब लॉन्च की गई, किस इवेंट पे लॉन्च की गई, आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो स्टूडेंट्स ये 25 अक्टूबर 2021 को, ठीक है जी, 25 अक्टूबर 2021 को लॉन्च की गई। So it's a part of PM Ayushman Bharat Health Infrastructure Mission and release of operational guidelines. तो यहाँ पर उत्तर प्रदेश में इसको सबसे पहले लॉन्च किया गया है, ठीक है। उत्तर प्रदेश के CM Yogi Adityanath ji also present on the occasion, ठीक है जी। सो इम्पॉर्टेंट न्यूज़ है स्टूडेंट्स, यहाँ पर पीएम मोदी ने इनॉग्रेट किया है nine medical colleges in Siddharthnagar, very very important. तो वहाँ पर ही उन्होंने डिक्लेयर किया और यहाँ पर वाराणसी को जो है प्रोजेक्ट सैंक्शन किया है फिफ्टी टू हंड्रेड करोड़ का। तो ये आपसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है कि मोदी जी के द्वारा रिसेंटली कौन सी नई स्कीम लॉन्च की गई है, ठीक है। So very very important question.
आगे चलते हैं स्टूडेंट्स, नेक्स्ट आगे देखें, Sudan military dissolve ruling government, arrest acting prime minister Abdalla Hamdok, ठीक है जी। यहाँ पर सूडान स्टूडेंट्स जो कंट्री है सूडान, ठीक है, आप कमेंट में बताना सूडान की कैपिटल क्या है। सूडान जो है it's a basically Muslim country. तो यहाँ पर जो है कॉन्फ्लिक्ट स्टूडेंट्स काफ़ी लंबे समय से चल रहा था, बहुत लंबे समय से, आप कह सकते हो एक किस्म से सिविल वॉर। तो आप जो सिचुएशन देख रहे हैं यहाँ पर लोगों में आपस में जो प्रॉब्लम चल रही है, एक किस्म से आप कह सकते हैं सिविल वॉर चल रही है और गवर्नमेंट नाकाम हो गई है। The mechanism of government fail to control this kind of civil war. जगह जगह पर रेयोट्स हो रहे हैं, जगह जगह पर दंगे हो रहे हैं। तो इन चीज़ों को जब गवर्नमेंट नाकाम हो गई और गवर्नमेंट करप्ट है और यहाँ पर जो है इमरजेंसी लगा दी गई है, तो मिलिट्री जनरल के द्वारा मिलिट्री रूल यहाँ पर स्थापित कर दिया गया है, ठीक है जी। मिलिट्री जनरल अब्दील फताह बुरहान, ठीक है जी, सूडान के लीडिंग मिलिट्री जनरल हैं उनका नाम। तो इन्होंने क्या किया, जो एक्टिंग प्राइम मिनिस्टर है उनको ही अरेस्ट कर लिया। तो जहाँ पर स्टूडेंट्स बेसिकली नेशनल इमरजेंसी एक बार लग जाए, मार्शल लॉ लग जाए, मिलिट्री रूल लग जाए, तो वहाँ पर सारी पावर मिलिट्री जनरल के पास आ जाती है। और यहाँ पर हुआ क्या कि प्राइम मिनिस्टर को ही अरेस्ट करके जेल में डाल दिया, प्राइम मिनिस्टर अब्दुल्ला हमदोक को, ठीक है जी। तो सूडान में ये सिचुएशन हो रखी है, वहाँ पर लोग जो हैं सड़कों पर आ चुके हैं, आप देख सकते हैं, इवन आप अपने न्यूज़ चैनल्स पे भी देख सकते हैं, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी। तो यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर को तक अरेस्ट कर लिया गया। अब एग्ज़ाम में क्वेश्चन आपसे कैसे पूछा जा सकता है स्टूडेंट्स, सबसे बड़ी बात, अगर आप जब इस चीज़ को समझ गए ना कि क्वेश्चन किस तरीके से पूछा जा सकता है कि रिसेंटली किस देश के प्राइम मिनिस्टर को अरेस्ट कर लिया गया है, ठीक है, या पूछ लेंगे सूडान की कैपिटल बताओ, ठीक है जी, या पूछ लेंगे रिसेंटली कहाँ पर स्टेट इमरजेंसी डिक्लेयर हुई, कहाँ किस कंट्री में जो है इमरजेंसी लगाई गई, इमरजेंसी वाले हालात हो गए, ठीक है। तो इस तरीके से आपसे स्टूडेंट्स एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। सूडान जो है ये कंट्री किस कॉन्टिनेंट में लाई करती है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। सूडान की कैपिटल क्या है, जैसा कि मैंने आपको पूछा कि कमेंट में बताना, तो स्टूडेंट्स मैं आपको बता देता हूँ वैसे, ठीक है, कमेंट सेक्शन में भी आप टाइप करके ज़रूर बताना। सूडान की कैपिटल है खर्तूम, खर्तूम, ठीक है जी। तो कैपिटल है, प्राइम मिनिस्टर थे अब्दुल्ला हमदोक, जो अभी ट्रेंडिंग में आ चुके हैं। ट्रेंडिंग में क्यों आ गए हैं आप समझ चुके हैं कि अरेस्ट हो चुके हैं, ठीक है जी। चलिए आगे नेक्स्ट चलते हैं स्टूडेंट्स, I hope आपको समझ में आ गया होगा।
हाँ जी, नेक्स्ट अगली न्यूज़ है students, home minister Amit Shah inaugurates first direct international flight between Srinagar to Sharjah. अब स्टूडेंट्स यहाँ पर सरजा कौन सी जगह है, श्रीनगर कहाँ पे, आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है जी। जम्मू कश्मीर, ठीक है, मेन कैपिटल सिटी थी अपनी जम्मू कश्मीर की, ठीक है जी। अब आपको पता चल चुका है Jammu Kashmir is union territory. तो अमित शाह जी अपने तीन दिवसीय दौरे पे, थ्री डेज विजिट पे जम्मू कश्मीर गए। वहाँ पर जम्मू कश्मीर में बहुत बड़ी डेवलपमेंट की बात करके आए हैं कि जम्मू कश्मीर अभी तक जो पिछले सिक्सटी सेवेंटी ईयर्स से, पिछले साठ पैंसठ सालों से आप कह सकते हो कि वहाँ की जो डेवलपमेंट रुकी हुई थी, आर्टिकल 370 लगा हुआ था, उस चीज़ को ख़त्म करके गवर्नमेंट ने आर्टिकल 370 हटाया, यूनियन टेरिटरी बनाई। अब यूटी बनने के बाद डायरेक्ट जो है आप कह सकते हो सेंटर के हाथ में आ गया, सेंटर अपने लेवल पे बहुत अच्छी डेवलपमेंट वहाँ पर कर सकता है। तो यहाँ पर सबसे बड़ी न्यूज़ यह है कि श्रीनगर के एयरपोर्ट से, श्रीनगर से डायरेक्ट इंटरनेशनल फ़्लाइट्स शुरू हो चुकी हैं और कहाँ के लिए, स्पेशली सरजा के लिए। ये कहाँ पे है students? It's in UAE, UAE, ठीक है जी, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, सरजा, वहाँ के लिए फ़्लाइट्स शुरू हो चुकी हैं, इंटरनेशनल डायरेक्ट फ़्लाइट्स चालू हो चुकी हैं। किस कंपनी के द्वारा? Go First. Go First become the first airline to launch flight between two nations. Otherwise पहले क्या था, लोगों को दिल्ली आना पड़ जाता था, ठीक है, या किसी और इंटरनेशनल एयरपोर्ट से जो है फ़्लाइट निकलती थी। तो यहाँ पर बहुत बड़ा ये कदम उठाया। दूसरी बात, हमने रिसेंटली पिछले कुछ दिन पहले जब न्यूज़ पढ़ी थी तब हमने पढ़ा था कि यहाँ पर जो है गवर्नमेंट जम्मू कश्मीर में, ठीक है जी, बहुत बड़े लेवल पे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करने जा रही है। वहाँ पर इंडस्ट्रीज़, हॉस्पिटल्स, ठीक है जी, और टूरिज़्म, हर चीज़ को बढ़ावा देने की बात की जा रही है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जम्मू कश्मीर की इकॉनमी बेहतर हो। सो यहाँ पर होम मिनिस्टर आए थे अमित शाह जी, तीन दिवसीय अपनी मीटिंग के लिए, थ्री डेज़ विज़िट के लिए, ठीक है जी। सो उन्होंने यहाँ पर इंटरनेशनल फ़्लाइट्स के बारे में बात की कि श्रीनगर से सिरजा के लिए and UAE, United Arab Emirates के लिए जो है flights at low cost airlines, ठीक है जी, बहुत कम रेट पर जो है फ़्लाइट्स शुरू हो चुकी हैं। सो, यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको बताया स्टूडेंट्स की यूनियन टेरिटरी से पहले जब स्टेट का दर्जा, स्टेटहुड का दर्जा था तो आर्टिकल 370 लगा हुआ था, ठीक है जी। कब ख़त्म हुआ आर्टिकल 370? अगस्त 2019, इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, ठीक है जी। तो ऐसी न्यूज़ के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें स्टूडेंट्स, इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। आई होप आपको आज के CURRENT AFFAIRS समझ में आए होंगे। स्टूडेंट्स, आप इसकी पीडीएफ फाइल BANSAL ACADEMY की ऐप पर जाके डाउनलोड कर सकते हैं। और स्टूडेंट्स, BANSAL ACADEMY की ऐप पे हमारे जो पेड कोर्सेज हैं आप उनको ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है जी। आप डेमो लेक्चर्स देख सकते हैं और ऑफलाइन बैचेस ज्वाइन करने के लिए आप दिए हुए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो आई होप स्टूडेंट्स आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को ज़रूर लाइक करके जाएं, चैनल को सब्सक्राइब करें। Now we wind up our session. Thank you.